Hanuman Chalisa की तीसरी चौपाई, Mahavir Vikram Bajrangi Kumati Nivaar सुमति के संगी। पहले इसका मतलब समझाता हूं, फिर बताऊंगा कि अपनी लाइफ में इस चौपाई को क्यों अप्लाई करें, करना चाहिए और कैसे अप्लाई करें। पहले वाले भागों में Hanuman Ji को तीन नामों से पुकारा गया है। Mahavir यानी कि एक बहुत ही बड़ा वीर या योद्धा, Vikram इस नाम को भी पावर और स्ट्रेंथ के साथ जोड़ा जाता है, Bajrangi वज्र इंद्र का एक पावरफुल अस्त्र वेपन। Hanuman Ji इंद्रदेव के एक वरदान के कारण वज्र से भी अधिक ताकत वाले थे, इसलिए इन्हें Bajrangi कहा जाता है। इस चौपाई के आखिरी दो भाग में है Kumati Nivaar सुमति के संगी। कुमति मतलब जब हमारी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, Kumati Nivaar मतलब भ्रष्ट बुद्धि को ठीक करने वाला, सुमति मतलब विजडम, अकलमंद, अच्छे विचार वाला, सुमति के संगी मतलब अच्छे विचार वालों के साथी। काफी ध्यान, काफी अध्ययन करने के बाद मैंने ये जाना कि सुमति के संगी का लिंक हमारे आसपास जिस तरह के मित्र या एसोसिएट्स हम रखते हैं उससे भी है। अब चौपाई के इन दोनों भागों को जोड़कर इंटरप्रेट करते हैं। जब हम किसी भी तरह की पोजीशन ऑफ पावर में होते हैं तो थोड़ी ईगो हमारे अंदर आ ही जाती है। ये एक नेचुरल ह्यूमन टेंडेंसी है। लेकिन प्रॉब्लम्स तब शुरू हो जाती हैं जब हम अपनी उस ईगो के कारण रियलिटी से दूर हो जाते हैं। Hanuman Chalisa के पहले दोहे की पहली लाइन दोबारा मेंशन कर रहा हूं, आप उस पर किया मेरा Video भी दोबारा देख सकते हैं, थोड़ी और क्लैरिटी आएगी। श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधार। मैंने अपने Video में बताया था कि Hanuman Chalisa से पूरा लाभ लेने के लिए इस पहली लाइन में दिए गए एक, एक, एक प्री कंडीशन छुपी है। वो ये है कि हमें समय समय पर रियलिटी चेक्स देने वाला कोई ना कोई गुरु अपने साथ अवश्य रखना चाहिए। लेकिन अपनी ईगो में हम Hanuman Chalisa की ये पहली प्री कंडीशन ही वायलेट कर देते हैं। यहाँ पोजीशन ऑफ पावर को भी डिफाइन करना आवश्यक है। पोजीशन ऑफ पावर में जरूरी नहीं है कि आप कोई बहुत बड़े पॉलिटिशियन हो या ब्यूरोक्रेट हो या कोई बहुत बड़े पुलिस ऑफिशियल हो। आपके ऑफिस में अपने आप अपने सबॉर्डिनेट्स के सामने भी आप पोजीशन ऑफ पावर में हैं, चाहे किसी जॉब में हो या बिजनेस में। घर में भी हमसे जो छोटे हैं उनके सामने हम पोजीशन ऑफ पावर में होते हैं। प्रॉब्लम्स तब बढ़ जाती हैं जब ऐसे पोजीशन ऑफ पावर वाले लोगों को सही रास्ते दिखाने वाला कोई नहीं होता। Hanuman Chalisa की इस चौपाई को प्रैक्टिकली अप्लाई करके आप अपनी पावर का गलत इस्तेमाल या अनफ्रूटफुल इस्तेमाल करने से बच सकते हैं। और अगर आप अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करते रहेंगे तो फिर समझ लीजिए कि Hanuman Ji की कृपा आप पर कम होती जाएगी। जब हम पोजीशन ऑफ पावर में होते हैं तो हम में से काफी लोग अपने उस पावर के सर्कल या साम्राज्य में अपने से बड़ा किसी को नहीं मानते, खुद को ही सबसे बड़ा गुरु समझने लगते हैं। पावर सर्कल मतलब आपकी पावर का दायरा, जैसे कि फैमिली में या ऑफिस में या फिर कहीं और। काफी ईगो हमारे अंदर आ जाती है और हम गलतियां करने लगते हैं, दूसरों को भी दुख पहुंचाते हैं और खुद भी दुखी होते हैं। जब खुद को गुरु समझने लगते हैं तो लर्निंग कैपेसिटी भी काफी कम हो जाती है और किसी और का पॉइंट ऑफ व्यू सुनने की शक्ति में भी कमी आती है।
Hanuman Chalisa को सही से अपनी लाइफ में अप्लाई करने का एक प्राइम फंडामेंटल है डेली कुछ नया सीखकर और अप्लाई करके अपनी पावर या अपने पावर सर्कल में वृद्धि लाते जाएं। Hanuman Chalisa की पहली चौपाई में ज्ञान गुण सागर है। अपने अपने Video में मैंने बताया था कि एक सागर सी जैसी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी हमें अपने अंदर बनानी है ज्ञान और गुण की। लेकिन जब लर्निंग कैपेसिटी कम हो जाती है तो फ्रेश पावर्स भी आपके अंदर नहीं आ पाएंगी, आपकी ग्रोथ वहीं रुक जाएगी, पावर का दायरा और बड़ा नहीं होगा। जो मैंने अभी तक बताया है इसके कारण मैंने कई घर टूटते देखे हैं। बिजनेस कंसल्टेंट हूं तो कई बिजनेसेस भी स्टैग्नेंट या बर्बाद होते देखे हैं। Political Marketing Consultant भी हूं तो कई पॉलिटिशियंस या पॉलिटिकल पार्टीज का ग्राफ भी नीचे जाते देखा है। Hanuman Chalisa की तीसरी चौपाई यही बताती है कि अगर Hanuman Ji की कृपा से आगे बढ़ना है तो जब हम पोजीशन ऑफ पावर पर हों तो समय समय पर ये रियलिटी चेक जरूर ले करते रहें कि कहीं हम रियलिटी से दूर तो नहीं होते जा रहे, कहीं हम Hanuman Chalisa के पहले दोहे में दी गई पहली प्रीकंडीशन को ही तो नहीं वायलेट कर रहे। Sumati Kay Sangi, ऐसे wise लोग आपके साथ अवश्य रखें जो आपको सच्ची और अच्छी एडवाइस दें, आपको हमेशा रियलिटी के पास रखें और आप उस एडवाइस को माने भी। इस चौपाई को अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली अप्लाई करने का सबसे सरल तरीका है अपने आसपास के लोगों की जांच करना। एक बार दोबारा दूसरे दोहे वाले बुद्धिहीन जोन में जाएं और बिना किसी कोई अपनी कंसीव्ड नोशंस के इस पर विचार करें कि क्या आपके आसपास के लोग हर समय आपकी हाँ में हाँ तो नहीं मिला रहे। अगर हाँ तो ये पता करें कि ऐसा करने के पीछे क्या रीजन है। अगर बुद्धिहीन जोन में जाकर उसका कारण आपको ये पता चलता है कि आपसे डरकर वो आपकी हाँ में हाँ मिला रहे हैं और आपकी गलतियों पर आपको रोक या टोक नहीं पा रहे, तो आप समझ लीजिए कि आपने इस चौपाई का central मैसेज समझ लिया है। अगले कुछ स्टेप्स कुछ इस तरह से हो सकते हैं। या तो आप अपने से जुड़े किसी एस्पेक्ट पर अपने आसपास के लोगों के साथ ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन रखें एक कैजुअल फियर फ्री एनवायरनमेंट में, और उसमें ये कंडीशन रख दें कि वो सिर्फ कुछ सिलेक्टेड एस्पेक्ट्स पर आपकी या आपके बिजनेस या फिर किसी और एस्पेक्ट की सिर्फ कमियां निकालेंगे। आप ये उनके साथ individual one to one sessions में भी कर सकते हैं, क्योंकि कई बार लोगों का ग्रुप में बिहेवियर कुछ डिफरेंट या क्लोज टू रियलिटी नहीं होता। अगर आप इसमें कंफर्टेबल नहीं है तो किसी कंसल्टेंट या एक्सपर्ट को भी अप्रोच कर सकते हैं आपके या अपने बिजनेस के वीक पॉइंट्स पता करने के लिए। अगर आपके आसपास के लोग सच्ची सलाह या अच्छी सलाह नहीं देने की कैपेबिलिटी रखते हैं तो फ्रेश लोगों को साथ का साथ भी ढूंढ सकते हैं, ऐसे लोग जो आपको अच्छी और सच्ची सलाह दें। इसी स्पिरिट के साथ Hanuman Chalisa को प्रैक्टिस करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। अगला Video Hanuman Chalisa की चौथी चौपाई पर करूंगा। मेरा नाम Kujnish Vashisht है। मेरा Video देखने के लिए धन्यवाद।